हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए video में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि हम सभी के फोन में एक सेटिंग होता है जिसका नाम है डेवलपर ऑप्शन। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि डेवलपर ऑप्शन के अंदर सिर्फ गेमिंग्स के इतने सारे सेटिंग्स छुपे हुए हैं जो कि काफी लोगों को अभी तक पता नहीं है। उसी सेटिंग को यूज करने के लिए लोग अपने फोन में थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करते हैं, जो कि वो सेटिंग हमारे फोन में पहले से अवेलेबल है। तो है ना बेवकूफी वाली बात। दोस्तों, अगर आपके गेमिंग्स करते वक्त गेम लैग करता है, अगर आप ग्राफिक्स के लिए कोई अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज करते हो, तो आज मैं आपको बताऊंगा रामबाण इलाज, जिससे कि आप अपने फोन में सेटिंग करके आपको एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करना है, सेटिंग करके उन सभी चीज को सही कर सकते हो। आपका गेम लैग नहीं करेगा, आपका ग्राफिक्स भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा, यूएचडी हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कौन कौन सा वो सेटिंग है जिसे आपको कर लेना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों, अगर आपको video पसंद आए सो प्लीज video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। और हाँ, कमेंट सेक्शन में आकर अपना ओपिनियन या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो ताकि मुझे पता चल सके कि आपने हमारे वीडियोस को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब किया है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सारे सेटिंग्स के बारे में बता देता हूं। सारे सेटिंग्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, अब यहां पर उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फोन का सेटिंग्स ओपन कर लेना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद जिसे अगर डेवलपर ऑप्शन एनेबल करने आता है उनके लिए काफी अच्छी बात है, अगर जिसे नहीं आता है मैं उनको बता देता हूं। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, डेवलपर ऑप्शन को एनेबल करने के लिए यहां पर आपको अबाउट फोन पर क्लिक करना है। अबाउट फोन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको क्लिक करना है सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन पर। जैसे ही आप सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे आपको एक बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर सात बार क्लिक करना है। सात बार क्लिक करने के बाद आपके फोन में डेवलपर ऑप्शन एनेबल हो जाएगा। किसी किसी के फोन में यहां पर नीचे में आता है, किसी किसी के फोन में एडिशनल सेटिंग में होता है, तो आप अपने फोन में देख लीजिएगा कि आपके फोन में सेटिंग डेवलपर ऑप्शन कहां पर है। ओके, अब यहां पर क्या करते हैं, सिंपल डेवलपर ऑप्शन को हम ओपन कर लेते हैं। अब यहां पर जो फर्स्ट सेटिंग है दोस्तों वो है ग्राफिक्स के लिए। यहां पर आपको क्या करना है, सबसे पहले यहां पर सबसे नीचे आएंगे, ओके, यहां पर नीचे आएंगे और दोस्तों यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगा जिसका नाम है force four X M S A A. Okay, यहां पर आप देख सकते हैं। सिंपल आपको क्या करना है, इसे एनेबल कर देना है। दोस्तों इससे अगर आप एनेबल कर देते हैं, इसे ऑन कर देते हैं, तो आपका जो ग्राफिक्स है, चाहे वो BGMI का हो चाहे वो फ्री फायर का हो, आपका यूएचडी हो जाएगा। आपको उसके लिए कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों एक इसकी खामियां भी है इस सेटिंग का। इससे क्या होगा कि आपका जो बैटरी है वो काफ़ी जल्दी जल्दी कंज्यूम होगा। ओके, तो इससे आपका बैटरी जल्दी जल्दी खत्म होगा, तो ये आप अपना देख लीजिएगा। बाकी आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अपने फ़ोन में रखने की जरूरत नहीं है। ये चीज़ हमारे फ़ोन के सेटिंग में मिलता है, force four X M S A A, इसे आपको ऑन कर लेना है। ओके, अब चलिए मैं आपको सेकेंड सेटिंग बता देता हूं, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके लिए दोस्तों यहां पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहां पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है डोंट कीप एक्टिविटीज। ओके, यहां पर आपको क्या करना है, डोंट कीप एक्टिविटीज पर ऑन कर देना है, इसे ऑन कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे ना, क्या होगा, आपके गेमिंग्स करते वक्त आपको कोई भी मैसेज नहीं आएगा। आपको कुछ भी मैसेज आएगा तो यहाँ पर मतलब क्या होता है कि ऊपर से आ जाता है या फिर साइड से आ जाता है, कॉल आ जाता है, तो ये सब कुछ आपका यहाँ पर बंद हो जाएगा। डोंट कीप एक्टिविटीज, गेमिंग्स करते वक्त आपको कोई भी चीज़ मतलब आ, कुछ नहीं आएगा, मतलब आप फ्री माइंड होकर आप गेमिंग कर सकते हो, आपको कोई चीज़ कुछ भी परेशान नहीं करेगा, कोई मैसेज कोई व्हाट्सअप कुछ परेशान नहीं करेगा, आप इसे ऑन कर सकते हो। अब चलिए मैं आपको नेक्स्ट सेटिंग बता देता हूं, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। अब जैसे ही यहां पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक यहां पर सेटिंग मिलता है, force allow apps on external. Okay, simple आपको क्या करना है, इसे ऑन कर देना है। दोस्तों इसे ऑन करने से क्या होगा कि आप कोई भी एप्लीकेशन अपने फोन में इंस्टॉल करोगे वो आपके एक्सटर्नल में इंस्टॉल होगा, ना कि आपके स्टोरेज, आपका इंटरनल स्टोरेज में आपका इंस्टॉल नहीं होगा, आपके एक्सटर्नल में होगा। जो आप मेमोरी कार्ड वगैरह लगाते हो, आप मेमोरी कार्ड अपने फोन में लगाया करो, अब आ, उससे भी एक फायदा होता है। ओके, यहाँ पर अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो ऑन करने के बाद आप कोई भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करें वो एक्सटर्नल में जो है वो आपका इंस्टॉल होगा, ना कि आपके इंटरनल में। तो ये काफ़ी ज़्यादा फायदा है, आपको पता होना चाहिए कि अगर इंटरनल में इंस्टॉल नहीं होगा तो आपका रैम भी खाली रहेगा और इससे आप फ्री माइंड होकर आप स्मूथली गेमिंग कर सकते हो, आपका गेम वगैरह लैग नहीं करेगा। रैम का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है गेमिंग में, तो इसे आप ऑन कर लो, कोई भी एप्लीकेशन रखो, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी रखना है वो रख सकते हो, उसे उस आ, सारा एप्लीकेशन आपके एक्सटर्नल में रहेगा। ओके, तो ये बहुत ही अच्छा सेटिंग है। तो अब यहाँ पर दोस्तों जो नेक्स्ट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूं, ये सेटिंग तो बहुत ही मेन सेटिंग है और इसे आपको करना काफी ज्यादा जरूरी है। जैसे कि क्या होता होगा, कभी आपने ध्यान दिया होगा कि अगर आप BGMI खेल रहे हो तो आपके सामने कोई इनेमी आता है तो आपका जो फोन है वो लैग करने लगता है या फिर कुछ भी मतलब प्रॉब्लम होने लगता है। ओके, हीट करने लगता है, ये सारा जो है प्रॉब्लम जो वो आपको फेस करना पड़ता है। जैसे कि यहाँ पर क्या होता है दोस्तों कि अगर आप अपने मोबाइल को वाईफाई से कनेक्ट करके रखें। वाईफाई से कनेक्ट करते हैं तो आपका जो नेटवर्क है वाईफाई का कभी-कभी अप डाउन भी होते रहता है। इससे क्या होता है, बहुत बड़ा गेमिंग में प्रॉब्लम होता है। ओके, यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसे स्क्रॉल डाउन करना है। ओके, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलता है जिसका नाम है mobile data always active. Okay, यहाँ पर आपको क्या करना है, इसे ऑन कर लेना है। अब क्या हो गया कि आपके फोन में आपका जो मोबाइल डेटा है वो हमेशा के लिए एक्टिव हो गया। आपके फोन में अगर वाईफाई अप डाउन होता है, नेटवर्क प्रॉब्लम होता है वाईफाई का, तो आपका उस वक्त आपका जो मोबाइल का डेटा है वो एक्टिव हो जाएगा, यानी कि आपके गेमिंग्स में कोई भी रुकावट नहीं आने वाली है। इस सेटिंग से आपका नेटवर्क से कोई इशू होने वाला नहीं है। इस सेटिंग को अगर आप कर लेते हैं, वाईफाई में कोई प्रॉब्लम हुआ तो मोबाइल डेटा एक्टिव हो जाएगा, मोबाइल डेटा में कोई प्रॉब्लम हुआ तो आपका वाईफाई एक्टिव हो जाएगा। तो इस सेटिंग को आप जरूर से ही जरूर कर लीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ वो लास्ट सेटिंग है, और इसे मैं लास्ट में क्यों रखा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इसलिए मैंने इसे लास्ट में रखा और इसे आपको अच्छी तरह से समझाने के लिए रखा। यहाँ पर थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको तीन सेटिंग को इसे ऑफ करना होगा। जी हाँ, कब से मैं आपको तीन चार सेटिंग ऑन करवाया और लेकिन अब यहाँ पर आपको ऑफ करना है। कौन कौन सा सेटिंग है, वो है विंडो एनिमेशन स्केल, यहाँ पर आपको इसे ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद यहाँ पर ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल, इसे भी आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर है एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल, इसे भी आपको ऑफ कर देना है। बस इन तीनों सेटिंग को आपको ऑफ कर देना है और जो भी मैंने आपको बताया उसे ऑन करना है। ओके, और इतना कर लेने के बाद दोस्तों आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस डेवलपर ऑप्शन के अंदर इन चार पांच सेटिंग को आप कर लीजिए, आपका ग्राफिक्स, नेटवर्क सब कुछ आपका सही हो जाएगा। ओके, उम्मीद करता हूं आपको ये सभी सेटिंग अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और आसानी से अब आप अपने फोन में कर पाएंगे। तो अगर दोस्तों अगर video पसंद आए तो प्लीज video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा और हाँ, कमेंट सेक्शन में आकर अपना ओपिनियन जरूर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।